Hello students, welcome to this class, आज हम करने जा रहे हैं, CA Foundation का जो एक्जाम हुआ, December 2020 के अंदर उसके solution, तो बच्चों आपका result आच चुका है, तो आप देख सकते हैं, आपकी कितने marks है, और कितने question आपने attempt किये थे, किस तरीके से किये थे, तो बिल्कुल एक जो post-martem बोल सकते हैं, एक DNA बोल सकते हैं, हम वो इस exam का करने जा रहे हैं, तो सभी question है, chapter wise कि कौन से chapter से कौन सा question आया है, ठीक है, और बिल्कुल exact जो आपका exam है, वो question में आपके सामने लिखा है हूँ आज, तो सबसे पहले math करेंगे, फिर अपना जो है statics करेंगे, reasoning करेंगे, तो सबसे पहला जो question है आपके साम पहले बात तो अब जो root है, ठीक है, root का क्या मतलब होता है, root का मतलब होता है कि power 1 by 2, ठीक है, और यह क्या है, 9 का root क्या होगया, 3 होगया, ठीक है, तो 9 का root अगर 3 आ गया, तो यह 3 की power क्या होगी, मैनस 5 हो गही, और आगे चलते हैं, तो multiply 3 की power क्या है 3 की power है minus 7 by 2 ठीक है 3 की power क्या है minus 7 by 2 होगी अब ये next अगर चलते हैं तो 3 की power क्या है minus a by 2 ठीक है minus a by 2 ठीक है तो अब base में तो power add हो जाएगी base में तो क्या हो जाएगी power add तो 3 की power ये क्या हो गया minus 17 by 2 हो गया ये आपका और 3-1 डिवैड़ बाए 2 तो बेसे में तो पावर भी सेम आएगा तो A equal to क्या आगया आपका 17 आगया तो अंसर क्या आगया D आपका अंसर आगया तो बस यह थोड़ा सा पावर का खेल था तो बस इसको सोल करना था तो आपका अंसर आगया अगया चलते हम second question के दरब तो second question है वह आपके logarithm के question आए है ठीक है logarithm के आपके दो question थे exam के अंदर तो सबसे पहला question है बस यह थोड़ा सा अगर आपको result याद है तो बिल्कुल असानी से इसको कर सकते है तो result क्या था log y base x equal to n तो यह क्या होता है y equal to x की power n होता है ठीक है तो अब यह देखे y की जंगे क्या है y की जंगे है root 3 यहाँ पे y की जंगे क्या है root 3 है और x की जंगे क्या x की जंगे a है और इसकी power क्या है 1 by 6 तो a की value क्या आगी root 3 की power क्या आगी 6 आगी root 3 की power क्या हो गी 6 तो अब यहाँ से क्या अंसर आएगा, रुट 3 के पवर 6 क्या हो जाएगा, यानि कि 3 के पवर 3 तो अंसर जो है आपका कितना ऐगा 27 जो है अपका अंसर आगए, बस किольно हमने विए team harvest कर लिया लूट 9 प्लस लोग 5 तो प्लस है तो क्या हो जाता है अगर प्लस में है तो क्या हो जाता है multiply हो जाता है तो आपका अंसर क्या जाएगा ये आपका अंसर आजएगा 9 multiply 5 45 लोग 45 अंसर आजएगा गिए प्लस है तो लोग क्या हो जाता है multiply हो जाता है तो दो question जो है ये आपकी exams के आये थे उसके बाद question है ये बोलता है कि two finite set है, क्या है आपका, टू final set है और जिनका total number of subset of first is the 56 more than, तो number of subset कैसे निकालते हैं, number of subset जैसे कि, माले जी, elements जो दे रखे, ओ रखे हैं, element दे रखे हैं, x और y अलिमेंट दे रखे हैं, तो number of subset कैसे निकलेंगे, दूखी एक्स और दूसरे वाले क्या निकलेंगे टूखी भाई और इनका जो डिफरेंस से अव ऑर कितना है 56 है और 56 है यह तो आप टूखी पावर में होना चीए तो टूखी पार में अंसे पर देखते हैं जैसे टूखी पार जिरो क्या होता है वन फिर तू फिर 40 ,फिर एट ,फिर 1 ,फिर 16 ,फिर 32 ,फिर 64 ,ब देखो जो 56 है वो किसका डिफरेंस है ?56 जो डिफरेंस है आपका वो है 64 और 8 का मतलब एक तो आएगा 2 की पाऊब 6 और एक आएगा 2 की पाऊब 3 ठीक है तो आपके अनसर के आएंगे 6 और than प्रिक है तो X के वैलू 6 आगे और Y के वैलू क्या आगी 3, 2 एक के अंदर 6 एलिमेंट होंगे और एक के अंदर 3 एलिमेंट होंगे, अभी तो जब नमबर अफ सबसेट है वो 64 और 8 बनेगा तो उनका जो डिफेरेंस है वो कितना आएगा 56 और चेक कर लिजे किसी का भी बाकिय किसी कभी 56 जो है वो डिफेरेंस नहीं बनेगा आपका तो उसके बाद देखें कोशन नमबर 5 है यह यह भी सेट वाले चेप्टर के अंदर आया है ठीक है तो इसमें क्या पुछा ओनली वन पुछा है ठीक है तो मैंने क्लासिस के अंदर आपको बहुत अच्छे से ओनली व प्रस एन सी ऐ माइन टू एन अके इंटरसेक्शन आ नदी एं इन्टरसेक्शन और आन प्रस एन OR के अपके पास तो हैopa हम यहापर पुछ कर देहाए यह है वैल्यू मतलब की यह 개सेंद प्लस 32 प्लस 50 माइनस का 8 माइनस का 10 माइनस का 14 और प्लस का 6 और जब इसको add करके देखेंगे तो यह आपका 96 आएगा तो यह answer जो आपका C answer आजएगा ठीक है बहुत इजी था बस यह formula जो आपको याद होना चाहिए था next question है question number 6 question number 6 जो बोलता है set of cube of all natural number natural number के set का cube क्या होता है infinite होता है क्योंकि natural number का तो कोई condition ही नहीं भी खहां तक होएंगे तो इसका जो answer वो क्या जएगा infinite set आजएगा ठीक है number of element non countable है infinite set आजएगा तो उसके बाद question number 7 है relation function के chapter से आया है यह question number 7 आपका तो इसमें बोलता है कि एक function है 3y इसका inverse बताने clear तो इसको क्या नहीं सकते है जैसे कि f y एक function है कितना 3y ठीक है इस function को कुछ भी माल लिजेए जैसे कि हमने z माल लिया इस function को ठीक है तो y equal to क्या हो गया z by 3 हो गया तो y की जंग है z और z की जंग है y तो y by 3 equal to तो यह आपका क्या आगया inverse आगया function का y by 3 clear यह ऐसे भी कर सकते है 1 put करेंगे हां पर अगर 1 put किया तो 1 put करके क्या आ रहा है 3 1 put करके 3 3 put करके क्या आनाची है 1 3 put करके 1 कहा सी आयगा 3 put करके 1 आपका सिर्फ a option चाहएगा आप किसी से भी आपका नहीं आएगा उसके बाद कोशन नमबर एट है सिक्वें सिरीज के उपर कोशन आया यह तो कहता है यह मैंने कोशन क्लास के अंदर भी करवाया था आप लोगों को बिल्कुल डिटो कोशन तो 69 जो है वो तो टरम है और 463 प्रोड़क्ट है तो हम इनको 480 आएगा 483 बनेगा 483 आएगा फिर यह अंसर आजाएगा ठीक है वस यहां पर 483 आएगा तो 2123 का प्रोड़क्ट करोगे तो 483 है जो आपका बनेगा तो यह आपका अंसर आगये करते हैं तो कोशन नमबर 9 है कोशन नमबर 9 जो है आपका यह भी आपका AP की उपरी है इस तो जो 6 अपको दे रखी है ये दे रखी है 38 तो A प्लस 5D 38 और A प्लस 90 ये कितना आपका 66 तो इनमे से लस किया तो ये आगया 4D और इसने से लस किया तो अपको कितना आगया 28 आगया ठीक है तो D 이 वैलू क्या आ गी 7 और D कि वैलू अगर 7 है तो A की value यहां से क्या आगी? 3. आपको value बतानी है 20 ट्रम की. तो A plus में 19 D. तो 3 plus में 19 multiply 7. ठीक है? तबी कितना आजएगा? ये अगर हम करेंगे 133 और plus में 3. 136 जो है आपका answer आजएगा. बहुत easy question था, बहुत ही simple question था ही आपका. तो next question की तरफ चलते है question number 10. कैता है sum होना चीए 130 और product होना चीए 27,000. तो हम अगर A option का sum देखें तो आ रहा है 130 और B का भी आ रहा है 130 इनका product 27,000 आ रहा है तो आपका क्या answer हो जाएगा? C answer हो जाएगा कि A और B बोथ उन्सर आजएगा. तो ए question थी आपके sequence series के. नेश जो equation के chapter से question आई है, equation भी most important chapter है, बहुत easy chapter है. तो इसमें बताने है, rational route बताने है कि इन में से कुन सा है? जो put करके 0 आ जाएगा वही answer है आपका. तो मालीजे मैं 2 put करके देखता हूँ. अगर यहाँ पर 2 put किया तो यहाँ से कितना आ गया? 16. उसके बाद यहाँ पर put किया 2. तो यहा से क्या आ गया? 8. और उसके बाद put किया तो यहाँ से क्या आ गया? 2. तो यह put करके मेरा जो है 0 नहीं आ रहा है. 0 नहीं आ रहा है, तो यह answer आपका नहीं हो सकता. ठीक है, यह answer नहीं हो सकता. उसके बाद put करते हैं, minus 2. ठीक है, minus 2 put करा यहाँ पे, तो minus 2 put करेंगे, तो यहा सकते हैं कि इन दोनों में से क्या को मना रहा है P स्केर को मना रहा है क्या को मना रहा है P स्केर को मना रहा है तो क्या बचा 2P माइनस 1 बचा और यहां से क्या को मना रहा है 2 को मना रहा है ठीक है 2 को मना रहा है तो यहां से क्या बचा 2P-1 बचा फिक है तो यहां से अगर हम देख रहे हैं तो P के वैलू के आ रिया 1 by 2 फिक है तो 1 by 2 आ रिये रेशनल और उसके इलावा तो फिर जो या तो फिर क्या आएगा P स्केर माइनस 2 आएगा इकवल टो 0 तो ये रूट में अंसर आएगा तो रेशनल रूट तो ये है 1 by तो इस तरीक के से कर सकते हैं, अब putting method से भी हम लोग कर सकते हैं, उसके बाद question number 12 है, कि M plus root M क्या आना चीए 6 वटा 25, तो option put करके देखेंगे, तो ये option put करेंगे, तो हमारा answer आजेगा 1 by 25 और इसका root 1 by 5, ये आजेगा 6 by 25, तो ये आपका answer हो गया, ठीक है न, ये थोड़ा अब, तो ये जो है option putting से हमारा question जो है, soul हो गया, अब या आगे चलते हैं, तो question number 13 है, ये भी equation के उपर है, तो इसके आपको root बताने हैं, दो root कौन कौन से आएंगे, तो अगर हम इसके factor बनाएं, तो कोई factor बन रहे हैं क्या, अगर हम इसके factor बनाएं, ठीक है, इसके factor here, minus 8G, minus 6G, plus में 60, तो common क्या रहे है, G, और ये बचा G, minus 8 by 3G, और ये 8, मतलब कि 8 by 3, तो एक आएगा आपका factor, तो 8 by 3 तो कैस में है, D में है, तो D आपका answer आगे, अगर 2 common आजे ना, तो 3G minus क्या बचेगा, 8 बचेगा, तो 8 by 3 तो एक factor आएगा, ठीक है, तो यहां से आप आपका क्या answer आगया, इस तरीके से हम कर सकते हैं, और यहां से 2 common आएगा, तो factor आपका 2 आजेगा, ठीक है, उसके बाद question number 14 है, इसके भी आपको root बताने है, तो इसके root जो है आपके, ये बताने है, आपको root कौन कौन से आएगे, तो जो put करके 0 आजे, ठीक है, भई अपने root बताने हैं, तो जो put करके 0 आजे वही answer, तो x की value put करते हैं हम लोग, या गर इसको solve करेंगे, तो time लगेगा, देखो क्योंकि factor बनाने में time लगेगा, तो putting method से करेंगे, ठीक है, तो putting method से करते है, तो पहले हम put करते, a put करके देखते हैं, तो a put करा, तो क्या हो गया, 2 a square, फ 12 a minus का, और plus का 12, तो यह put कर के आ रहा है, तो यह put कर के आ रहा है, तो यह answer बनेगा, ठीक है, तो बस putting method दिक किया, तो आपका answer आगया, next question है matrix का transpose,oral ohne грgic, rebgic का transpose का transpose क्या होता है बताइये, column matrix होता है, ठीक है, row matrix क्या होती यह, row matrix होगे, जैसे कि 1 by 3, तो इसका transpose क्या हुआ, 3 by प्रवाइब रो मेंट्रिक्स का मतलब ओनली वन रो ठीक है तो ओनली वन रो कोलम कितने भी हो सकते हैं अब रो तीना कोलम एक है तो कोलम मेंट्रिक्स होगी इसका ट्रांसपोर्ज उसके बाद 16 है 16 क्या कहता है कोश्चन आपका 16 क्याता है कि एक ही 3 दे रखा है एक ही 4 दे रखा है बिल्कुल एक्जाम के अंदर आये थे मेंको बहुत टाइम लगा कोश्चन को देखने में और उनको ठीक करने में काफी सारे मिस्टेक भी थी टाइपिंग के अंदर इसके अंदर तो बिल्कुल पूरा टेस्ट जो है करताुन है डियुक्क हुष in को चौन उइस sob है तो अब यह बताओ की एक की 3 इंऊ की मुल्टीप्लाइएग वे करें या एक की 4 की multiply एक स्केर से करें बात बड़ाबर होती है तो हम क्या करते है इसका स्केर कर देते हैं अगर हम इसका स्केर करते हैं 0 माइनस आयटा माइनस आयटा 0 फिर 0 माइनस आयटा माइनस आयटा 0 ठीक है अगर हमने साथ स्केर क्या यह तो आगया आइटा स्केर उसके बाद क्या तो यह आगया जीरो ठीक है यहां से क्या तो यह आगया जीरो अर यहां से क्या तो यह आगया आइटा स्केर ठीक है और यह आपका क्या आगया minus 1 0 0 और minus 1 आगये हैं हापने और एकी 4 एकी 4 आपका दे ही रखा है क्या दे रखा है 1 0 0 1 ठीक है तो इसकी multiply किसके साथ करें की answer आजे तो option चेक करेंगे option में हम इसकी multiply करके देखेंगे तो अगर इसकी multiply अगर हम इसके साथ करते हैं तो आपका यही answer आएगा तो यही answer आएगा तो आपका B answer जो है वो आ गया ठीक है इसकी multiply अगर हम इससे करते हैं तो आपका यह आ जाएगा ठीक है तो a-sk ź क्या होना चाहिए इसके रोना चाहिए बियांसर क्लियर होगा है उसके बद कॉश्चन अम्बर 17 है एक फुट बास्केट कंटेन सेवन एपल सिक्स बनानाज फोर मेंगोज और आपको बोलता है कि थ्री फ्रूट स्लेक्ट करने है और फ्री अपल सारे के सारे एपल हो तो सारे है कि सारे एपल हो तो मतलब साथ में से निकाल नेगी हम तो सेवन सी थ्री तो सेवन का फेक्टोरियल ठीक है सैवन में से भीरने रहें सिर्फ एपल उन्हें चेंव और नम्बर फ्वेज पुछह आपने को तो सेवन थरी और suppose फेक्टोर्य ऌर तधरी का फेक्टोरिन को या गया 7 multiply 6 multiply 5 4 cut हो गया और निक्षे 6 ठीक है तो 6 से 6 cut हो गया 35 बेज आगे तो 35 तरीक्के से हम जो है 3 apple निकाल सकते है 7 में से ठीक है तो यह आपका जो अंसर है वो कितना आगया आपका 35 आगया ठीक है उसके बाद question number 18 है ठीक है बलता है seven boys or four girls है एक team जो है बनानी है और इसमें बोलता है कम से कम one girl लो कम से कम one girl ठीक है या तो one girl चूज करो फिर two girl फिर three या four तो ऐसे case बनाने पड़ेंगे तो आप ले सकते हो भी 11 में से पांच यह तो total case बनेंगे किता है कम से कम एक girl हो यानि कि girl ना हो ऐसा नहीं होना चाहिए गिन ना हो तो क्या हो yak together 7 में या तो is तरीके से कर लिजए वरना अलग-छम बनाने पड़ेंगे e चार केस बनेंगे और इसमें time लगेगा तो इस तरीके से अगर हम इसको solve करा तो यहां वान्lar तो आपकर और से तो आपका कितना आ 3 2 1 तो इसको सोल करते हैं तो 5 2 10 चला गया और 4 से चला गया अपना टूपे और 3 से चला गया 3 पे ठीक है तो साथ दूने चोदात यह ब्याली 420 हो गया ठीक है तो 420 कि यह हो अब है तो अबहिए होगया 42 मल्टिप्लाय ग्यारा तो यह हो गया छेटी चार्टी चार्याइब बासर डिप मैंनस में 21 तो 441 आ गया है 441 जो है पर यह अंसर आगया 441 ठीक है न बस यह हो गया तो यह नहीं है, और 20 नहीं है, 462 अंसर आया, multiply करके 21 माइनस कर दें, उसके बाद यह question है, कि यह relation जो है, आपको दे रखा है, और आपको solve करके बताने कि क्या अंसर आएगा, फिक है, तो अगर हम इसको solve करें, यह question लिखो, आप थोड़ा सा उपर करता हूँ, आपको दिखें है, तो यह देखो, यह question जो है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, देखो, n का factorial, n माइनस 4 का factorial, और 20, n का factorial, और n माइनस 2 का factorial, अब यह तो कट हो गया, ठीक है, अब जो है, n माइनस 2 को हम क्या लिख सकते है, n माइनस 2, n माइनस 3, और n माइनस 4 का factorial, तो अब यह तो कट हो जाए गा तो और क्रोस मल्टिप्लाई करें तो N-2 और N-3 एक इसके क्या बनेंगे 5 और 4 बनेंगे तो बड़े वाला फैक्टर बड़े वाले फैक्टर के एकवल तो N की वैलू क्या आगी 7 तो 7 इंसल आगे बस आपका ठीक है बना पुटिंग मैथ्ट से भी कर सकते है तो भी आपक जो है आ जाएगा उसके बद कॉश्चन नमर्ट टूटी है जो है वो सेलेक्ट करने कम से कम टू वोमेन होने चाहिए तीन भी हो सकती है तो अब यह बताईए चूज इतने करने चार तो मालिज़ दो मैंने कितनी आपकी दो मैंने तो फॉर सी टू तो बाकी कितने में से आएं लिए और अगर यह one है और यह कतनी होगे तीन उसके बाद यह कितनी है zero यह कितने होगे four तो यहां से एक आजाएगा ठीक है और यहां से अंसर कितना आएगा 8 यहां से 4 यह कितना हो गया 32 यहां से आएगा 6 ठीक हम यहां से आएगा आपका 28 तो 28 multiply 6 तो यह हो जाएगा 168 तो 168 प्लस 32 200 और यह 201 जो है आपका अंसर आया तो तो भी option जो है आपका यह अंसर हो ठीक है तो बेसिक तरिक्के से हमने इसको सोल किया उसके बड़ टाइमें लोफ मनी है जैसे कि मैंने बदाने था इसके अंदर कि बहुत ही पोटेंट बहुत ही इसी आता है पर के अंदर तो एक कोश्चन आई हो है ठीक क्या काफी सा पोश्चन है तो देखे कैसे करेंगे और वर्ट सम्विल भी compound interest बताना है कि 32 C कितने के उपर होएगा तो compound interest का formula क्या होता है compound interest का formula होता है हमारा तो सबसे पहले तो amount निकालते हम लोग तो compound interest का formula होता है कि principle 1 प्लस R पावर N और माइनस का P ये दिरखे 32 C ठीक है तो ये हो गया 1.1025 और माइनस का P ये आजेगा 32 C तो P आगे आपका 32 C divided by 0.1025 ठीक है तो ये आपका जो अंसर है यहां से 32,000 आ जाएगा तो ये ना 32,000 जो है ये आपका अंसर यहां से आ जाएगा अगर हम इसको थोड़ा सा सोल करेंगे तो ठीक है ना बस इस तरीक के से आई आपका अंसर हो गया तो आगे चलते हैं question number 22 है ये बोलता है 42,800 जो ह आपका वो क्या है simple interest है तो simple interest क्या से निकलता है simple interest दे रखाया और अपने को क्या चीए principle तो principle क्या से निकलेगा simple interest multiply 100 upon में time और rate तो ये दे रखाया 42,800 multiply 100 और time 10.5% दे रखाया तो 2.5 और time दे रखाया 3 year 3 month तो 3 year और 3 month तो एक बटा चार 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 ती बार और एक तेरा तेरा बटे चार तो इसको solve कर लेंगे हमारा answer आजेगा और ये सायद इतना आएगा ये 526769 ये answer आएगा आपका ये बड़ चेक करके देखना तो ये जो है आप का answer आपके सामने हो तो उसके बाद है amount P becomes ये आपको amount दे रखा है और second और fourth year और 1% जो है compound interest P और R की value जो है आपको बतानी है ठीक है किसकी value बतानी है P और R की और कितने year का gap है ये second का और fourth year का gap दे रखा है आपको ठीक है और 1% जो है interest per annum है P become second or fourth year तो R तो दे ही रखा है इसने question तो यही था भई तो इसमें 1% तो दे रखा है 1% interest per annum तो फिर तो यह answer ही आगया P R कुछा था R तो दे ही रखा है इसके अंदर question के अंदर जो question मिला है तो फिर तो यह answer ही आगया बस हो गया यह तो ठीक है इवा try और कर लेते हैं कि 5000 का जो 1% है वो कितना हो गया 5000 का अगर हम 1% करते हैं तो कितना हो गया 50 रुपे हो गया अगले साल का भी 50 रुपे और इसका फिर 1% करेंगे तो point 5 आ गया तो इंट्रेस्ट बनना चीए सो रुपे 50 पैसे दो साल में बिल्कुल सही बन रहा है ठीक है तो अंसरी आगया डारेक्ट बस तो इसमें पी की वैली कुछी होगी आर की नहीं कुछी होगी तो आपका अंसर यह आएगा अंसर आएगा सब्सक्राइब कर देना तो यह आपका जो है पी की वैल्लू आपकी आ जाएगा तो ने फिचर वैल्लू बताने है आपकी तो फिचर वैल्लू बताने है एन्वेटी की फिचर वैल्लू का फॉर्मॉला क्या होता है एन्वेटी की फिचर वैल्लू का फॉर्मॉला होता है आपका वन फोर की पावर सेवन माइनस वन डिबाइड बाइब पॉइंटर वन फोर तो यह वैलू दे रखी है तो उसके बाद तो इसको सोल्ड कर लीजिए आपका आज आ जाएगा ठीक है करके देखना बस यह तो उसके बाद है फैंड ता प्रजेंट वैलू प्रजेंट वैलू ब पाद में तो एक लाख तो क्या होगे अमाउंट तो अपने को प्रिंसिपल निकालने इसका रेट वन पॉइंट जिरो नाइन हो गया और पावर फाइव तो इसके पावर फाइव पर के से डिवाइड करने आपको ठीके चोंसर डिजार सम्टिंग अंसरा जाएगा ठीक और अपने को क्या बताना है एनवर्टी बतानी है फ्यूचर वैलू कितना होएगा ठीक है तो फ्यूचर वैलू हम कैसे निकालते हैं बताओ फ्यूचर वैलू बताओ किस तरीक कैसे निकालते हैं तो इस तरीके से कुश्यन दे रखाए फ्यूचर वैलू कैसे निकालते है यह मतलब की future value का क्या formula होता है r 1 plus i की power n minus 1 upon i यह formula होता है ठीक है तो यह कितना है 100 1.08 इसकी power 5 minus 1 और 0.08 तो देखो इसमें से कौन सांसर आ रहा है तो इसमें से यह answer आ रहा है आपका multiply divide करना है इससे तो यह answer आ रहा है देखो बिलकुल हमारे formula से match करता हुआ बिलकुल ठीक है तो यह answer आ रहा है आपका ठीक है बस हो गया मतलब की divide करना है न इससे तो यह divide तो सिर्फ इसी के तो किसी में भी नहीं हो रहा तो इसके बाट ट्वंटीएट कोश्यन है यह क्या बोलता है पर संट इसे टू इन्वेस्ट करता है पर यह फॉर नेश्ट फाइव यह और कंपाउंड करने अप्रोक्सिमेट फीटर वैल्यू बदाने तो फीचर वैल्यू का जो भी हमने फॉर् को तो एक लाग पची हजार और वन पॉइंट जिरो फाइव की पावर फाइव माइनस वन और पॉइंट जिरो फाइव ठीक है बस इसको सोल कर लिजी आपका दिसरा जाएगा तो उसके बाद देखे और वैसे भी एक चीज़ देखो ना अगर हम एक लाग पची हजार पर इससे जयादा अनसर आना चीए इससे जयादा अनसर तो यह अंसर मिलेगा आपका तो उसके बाद देखिए find the compound interest, 50 और पे compound interest बताने, 8% compound, semi-annually interest बताने, तो interest मैं थोड़ा सा calculator use नहीं कर रहा, तो मैं simple तरीके से एक बढ़ बता रहा हूँ, तो semi-annually है, तो 4% हो गया, तो 4% करा, तो हमने कितना आगया, 2000 और 2000, तो 2000 का फिर से 4% कितना होगे, 80 तो 4,080 रुपया आजए गई, ठीक, आपके calculator से निकाल के देखना formula आपको पता आई है, क्या कौन सी statement इन में से true है, तो present value of novelty due is greater than the present value of only novelty, इसकी value क्या होती है, present value क्योंकि 1 plus 8 से multiply और करते है, तो इसका तो एह ही answer आगया, ठीक है, भी तो रूंग दे रखाया, future value जो और नियावटी, future value of only novelty is greater than future value of novelty due, नहीं, future value तो कम हो जाएगी उसकी, उसकी present value उसकी है, तो present value ज्यादा होगी कि क्या ज्यादा होगी, तो formula देखे क्या होता है, करेंगे तो ज्यादा होएगी होएगी ठीक धोप देखो तो कि पर्जेंट वेलु जो है आपकी फिचर वैलू इक्वल्टू फिचर वेल फोन इंवर्ड टीओं तो यह तो गलत हो गया डी तो बिल्कुली फुचर वेलु फोनियर वेलु इस ग्रेटर दें अधिकर वेलु अब देखो फ्यूचर वैल्यू के अंदर जो फ्रमुला होता है गलत है तो इन में से कौन सा ठीक आएगा परजेट वैल्यू ठीक आएगा आपका ठीक एक का जो लगा के देखो ना बिल्कुल सही अंसर जी आपका यह अंसर आई उसके बाद के तो पच्छी सो जो पेड करना है टैनियर तक और इंट्रेस्ट इतना है 50 परसेंट तो लोन अमाउंट बताना है यानि यह लोन तो परजेंट वेल्यू होती है तो पच्छी सो और यह कितना दालने ना तो परजेंट वेल्यू का क्या फॉर्मॉला होता है तो परजेंट वेल्यू का फॉर्मॉला लगाएंगे तो परजेंट वेल्यू का फॉर्मॉला होता है हमारा कि वन माइनस में 1.14 की पावर माइनस 10 अपोर में पॉइंट 14 तो यह फॉर्मला लगा देंगे तो आपका अंसर जो आपके सामने आ जाएगा इस तरीके से करना है बसी उसके बाद याता है आपको बताने 9 मंथ के बाद बताने कि कितने हो जाएंगे 900 रुपे पर मंथ करता है ठीक है और रेट इतना है और कंपाउंड मंथली है ठीक है और 9 मंथ के बाद बताना है तो फिचर वैलू निकालनी है तो मैं लिख देता हूं आप सोल कर लेना तो 900 वन अभी 4.8% तो पर यह होगा और कंपाउंड मंथली करना है तो इसको कितने से डिवाइड करेंगे 12 से तो कितना हो गया पॉइंट 04 यह इंतने इंटरेस्ट हो गया और टाइम कितना हो गया 9-1 और 0.004 तो इससे आपका अमाउंट आजेगा जो भी आपका जो इकठा होगा वो अमाउंट आपका आजाएगा ठीक है ना तो बस हो गए यह तो यह वैलू आपको दे रखी है बट यहाँ पर पावर 9 आएगा क अप्शन के अंदर तो बस इसकी पावर सोल कर लेंगे यह हमको सोल करना है नेस्ट कोशन है 33 नोमिनल इंटरस्ट बताना है कि कि कितना हो जाएगा कितना होगा उसकी तो हम क्या करेंगे हंडर्ड एजूम करेंगे प्रिंसिपल को और वन प्लस में कंपाउंड गया करना है इसको चार से डिवाइड करेंगे तो 4.5 और 4 और सोतर हम लगाते हैं और इसकी पावर कितने करेंगे 4-100 कर देंगे जो आएगा वह आपका बेनफिट आएगा ठीक है बेनफिट आएगा कि उसमें कितना इंट्रेस्ट है उसमें से 4.5 माइनस करना है बाकी जो होगा वह करने की वज़े से कितना इंट्रेस्ट रड़ेगा इसको इस तरीके से सोल करेंगे तो आपका अंसर आ जाए उसके बाद बहुत है और प्रजेंट वैल्यू निकालनी है तो प्रजेंट वैल्यू क्या होती है प्रपांच उटीगी तो एपोन में आर होती है तो एक इतना य आप डिवाइड करोगे तो यह आपका अंसर आ जाएगा यह 21.something कुछ आएगा 20.something कुछ ही आनी के मतलब एंसर आएगा या सी आएगा इसका तो देखना पड़ेगा इसको डिवाइड करके ठीक है तो ए आना चाहिए साहिए मेरी साब से तो बाकिया आप डिवाइड करें आप डिवाइड करें और यह आपका जो है अंसर आ जाएगा 35 बोलता है प्रिंसिपल और कंपाउंड इंट्रेस्ट की जो रेसो है वो थ्रियर में इतनी है रेट ओप इंट्रेस्ट जो है आपको बताना है ठीक है तो कंपाउंड इंट्रेस्ट और प्रिंसिपल की रेसो ब तो amount कितना हो गया अम फोर्मला क्या होता है amount principle 1 प्लस r by 100 वो time कितना है 3 है तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो amount आजेगा तो amount हमारा हो गया 343 इन दोनों को हमने add कर दिया principle कितना है 216 और 1 प्लस r by 100 कि power कितना है 3 तो 343 बटे में 216 कि power 1 by 3 और यह हो गया 1 प्लस r by 100 तो यह इसका कितना आगया 6 और इसका कितना आगया 7 तो यह आपका 1 by 6 सी अंसर आजएगा 1 by 6 आएगा यह और 1 by 6 को करेंगे तो 0.16 जो है आपका अंसर आएगा उसके बाद कोशन है 36 यह आपका कोशन थोड़ा रोंग है तो वैसे तो approximate cost पुछिए इसके अंदर और आपको cost function दे रखा है average cost function दे रखा है तो total cost पूछ रखा है approximate cost को तो total cost लेके चलते हैं तो average cost multiply quantity यह होता है ठीक है तो average cost दे रखा है ठीक है तो average cost में पूट करना अपने को 15 पूट करना है तो 2 multiply 15 प्लस में 6 और प्लस में 13 डिवाइड बाए 15 तो इसको कितने से गुणा करना है इसको करना है 15 से quantity से गुणा करना है तो यह कितना होगा 36 प्लस में तो multiply 15 तो यह आपका अंसर राना चाहिए 13 पंदर अच्छी के नवबे 45, 540 तो 553 प्लस राना चाहिए ठीक है तो question या तो question wrong है कुछ है question कुछ होड़ था थोड़ा सा misprinting इसके अंदर हो रिखे बट मैंने जहां भी search किया यह question दिखा रखा था ठीक है हाँ या यह हो सकता है कि उसने approximate cost पुछी हो approximate cost पुछी हो तो approximate cost जो है क्यों put करेंगे तो क्यों put करेंगे जो cost है आपकी 36.something आएगी 36.something तो यह answer भी हो सकता है वैसे इसका लेकिन अगर total cost की बात करें तो आपका जो answer है वो 500 रेप पनाएगा तो question के अंदर यह mistake है वो सकता है exam के अंदर भी ऐसा बिल्कुल same डिट्टो question था क्योंकि मैं को जहां तक पता चले कि बिल्कुल सारे बिल्कुल same डिट्टो exam के ही question है और थोड़ी चीज़ के अंदर मैंने correction रखी है तो y यह दे रखा है 3x plus 2 तो अगर हम देखे तो यह क्या हो गया 3x के plus 2x हो गया और इसके derivative करने है तो 6x plus 2 हो गया तो यह आपका क्या answer आगया C answer आगया बिल्कुल simple question था तो simple derivative जो आपकी कर ली थी उसके बाद race हो गया question आए हुए है आपको यह value बतानी है ऐसे question हमने की हूँ यह class के अंदर बस मैंने आपको बताया था कि A और B जो भी value है वो हम direct put कर सकते हैं इसके अंदर direct put कर सकते हैं तो A की value 3, B की 7 तो A की 3 put करी तो यह 9 हो गया प्लस में 14 हो गया तो कितना आगया 23, 23 एकी option के अंदर है clear? तो उसे next है 9, 4 दे रखा A और B के value, A by B और B by A कुछ है तो अगर A by B put रहे हां से आगया 3 by 2 और यहां से आगया 2 by 3 तो base में क्या नाची 6 और उपर मने गया 13 तो D answer आगया इसका अगर हम इसको थोड़ा सा soul करके देखा दो next question, last question है math का the ratio of a number of boys and the number of girls in a school is found boys और girls करे, so yeah, how many boys and equal number of girls should be added to bring the ratio to ratio 3, how many boys and equal number of girls should be added कितने add के जाएं कि जो ratio है वो क्या हो जाए 2 ratio 3 हो जाएं ठीक है, मतलब दुन्नों ही add करने है, boys भी add करने हो girls भी add करने है, तो यह देखो हम add करके देख लेते हैं, हम यह option put करके देख लेते हैं, और क्या, basic से करेंगे, तो basic से भी हो जाएगा वैसे तो कैसे हो जाएगा, 15 प्लस x और 32 प्लस में x क्योंकि equal है और 2 by 3, तो इसको solve कर लो तो 45 प्लस 3 x और यह हो गया 64 प्लस में 2 x x जो है, वो कितना आगया 19, तो 19 add करेंगे तो ratio जो है, आपकी कितनी हो जाएगी 2 ratio 3 हो जाएगी, हमने basic से solve कर लिया तो बटाई हम math complete हो गया आपका तो देख लिजीएगा किसे कितने question ठीक है इस तरीक किसे है, ठीक है और चैनल को जुरूर शेयर कर दीजे, लाइक कर दीजे वीडियो को, तो अभी हम आगये करेंगे आगये जो करने जा रहे हैं वो करेंगे, अभी हम logical reasoning तो logical reasoning देखेंगे किस त्रीक किसे question है जो आपका फस्चेप्टर है, नमबर से इसमें से question आए हो उसके बाद क्या है, वन का ठीक है, उसके बाद कितने का, थरी का उसके बाद फोर का, उसके बाद सेवन का, उसके बाद कितने का बताओ, इलेवन का अब यह देखो तू और वन थरी हो गया, थरी और वन फोर हो गया, फोर भी जैक कर लेते हैं मान लोग 46 आ गया तो 18 और 11 कितना हो गया 29 अगर इसमें 29 जोड़ेंगे तो 75 आएगा भी लुकुल आएगा 46 आपका राइट अंसर आ गया जो इसके डिफरेंस है उनको एड़ करकरके जो है नेस्ट जो डिफरेंस आपका बन रहा है तो कोशन नमर सेकंड है कॉशन No.2 क्या किय zach का ये कःते त्री बाइट इन टर्वा sup क्रड़ आएट गेड़ेंड के दो रुसे को इसमें धोर कितना आडो में, टी है ठीक है अगे देखरहएं कितना आड करें में निचे कितना हो रहा है निचे आड हो रहार इसको कर सकते हैं तो इसके अंदर आपको बताने कि कुण सा रोंग है इन में से तो अगर हम इसको देखें कोशन को तो यह देखो सबसे पहले क्या है जी ठीक है जी के बाद क्या आता है है एच आई जे ठीक है के ल एम दो दो छोड़ रखा है एम के बाद एन ओ पी ठीक है इस तरीके से तो यह तो ठीक है चलो उसके बाद अगर हम नंबर देखें तो चार के बाद 10, 10 के बाद 20, 20 के बाद 43, 43 के बाद 90 ठीक है तो यह देखो किस तरीके से इसने करक है तो किस तरीके से इसने किया हुआ है यह देखो 43 है तो 43 multiply 2 plus में 4 ठीक है multiply 2 plus में 3 multiply 2 plus 1 और अगर यहापे हम 9 लेते तो 9 multiply 2 plus 1 तो 20 सही आ रहे है तो यहापे आपका 9 आना चे टेन की जहेंगे तो यह गलत है आपका यह आपका रोंग है बाकी सारे के सारे सही है ठीक है तो उसके बाद fourth question है तो इसके अंदर देखे एच को क्या लिए रखा है I, E को F, A को B, L को M, T को U, H को I, एक एक increase करना है ठीक है तो N के बाद क्या आता है O, O के बाद P, R के बाद S, P के बाद U, H के बाद I, O, P, S, U, I तो A answer होगे आपका बस उसके बाद next question है That which one of the following is odd one वे इन में इस क्मसा अलग है आपका number तो इसमें से हम अलग देखें तो अलग किस तरी कैसे देख सकते हैं तो पहले तो 3 आड हो रहा है फिर 6 आड हो रहा है फिर कितना आड हो रहा है शिश उसके बाद 3 उसके बाद 6 नहीं आपे 3 नहीं हैंपर कितना है 9 666 six ठीक न थी न थीर हो रहा है फिर 6 और फिर 6 और एंट Um परी यहां पर यह कितना है रोड़ ऩर टूंछ यहां पर इंगतर हो रहा हैं 6 पूंछ Which यहां पर मिश्टेक कर रखा है, तो 3 के बाद अगर वही पैटन फोलो करते हैं, तो आपका यहां पर क्या ना चीए, यह गत कर दिया इन्होंने, ठीक है, तो 6, 3 एड़ हुआ, उसके बाद 9 के बाद 15, 6 एड़ हुआ, फिर 6 एड़ हुआ, तो यहां पर 3 एड़ हुआ, ठीक ह ठीक है, तो 26 जो है, तो एक बार देखते हैं इसको, तो आपका जो रूंग है, यह आपका 26, हां जी, तो 26 है, यह आपका गलत हो गया है, यहां पर, ठीक है, तो अनसर क्या आ गया, इसका 26 आ गया, इसके अंदर देखे, कुशन क्या बोलता है, वन डे, राम लेफ्ट हूम, राम ने लेफ्ट के और वो साउथ की साइड गया, कितना 10 किलोमेटर, वो गया, साउथ की साइड, कितना 10 किलोमेटर, उसके बाद, ट्रन राइट, यहां पर जा कि उसने क्या लेलिया राइट तो इस तरब बनेगा इसका और फाइव किलोमेटर गया उसके बाद फिर राइट किया फिर कितना गया फिर दस किलोमेटर गया उसके बाद टरन लेफ्ट यहां जाने के बाद उसने क्या लेलिया लेफ्ट लेफ्ट तो कितना गया दस किलोमेट ठीक है एक जो मैंने वो वेस्ट फेस करता है देखियो तो इस वेस्ट जो है वो फेस करता है इधर है फेस उसका क्या होता है इस तरी के से अगर चले यह तो क्लोग वाइज और अगर ऐसे चले तो anti-clockwise ठीक है तो कहता है clockwise 45 direction move कर गया तो यहाँ पर आ गया वो 45 degree तो उसके बाद another 180 degree in same direction इसी degree में 180 direction और clockwise तो यहाँ पर बनेगा वो इधर आ गया उसके बाद 270 degree anti-clockwise anti-clockwise मतलब 270 270 का मतलब एक सोची तो यह हो गया तो 90 किदर आएगा इधर आएगा यह 90 वनेगा आपका तो यह कौन्सी डिरेक्शन है यह डिरेक्शन होगी आपकी southwest तो southwest direction में उसका जो है वो होगा इस्टाइब तो नेस्ट वोग है यह मैं वोग है लोंग मीडियम और सोट स्टेप 60 मिटर केंडी कवर्ट बाई 60 लोंग स्टेप ठीक है तो लोंग कितने स्टेप पर देखिए आपके कौन कौन से स्टेप आपके लोंग है मीडियम है और सोट है तो लोंग में तो 60 मिटर जाता है 100 स्टेप में तो कितना गया 0.6 मीडियम में कितना जाता है मिड्य में जाता है, 100 मिटर जाता है, 200 में, 100 मिटर जाता है, 200 स्टेप के अंदर, तो यह कितना गया, 0.5 मिटर, और जो छोटे स्टेप है, उसमें 80 जाता है, कितने में 200 में, तो यह हो गया, 0.4 मिटर, छोटे स्टेप लिए तो, कितना पांच हजार तो स्टेप लिए है, उस और मिडियम वाले लिये उसने 6000 और 25 वो लिये short step लेकिन move कैसे करया उसने he walk long step then turn his left ठीक है मान लिजे वो कहीं भी चला कहीं भी चला मान लिजे ऐसे चला ऐसे तो उसने ये step लिये और वो turn left left turn कर गया फिर उसके बाद मिडियम step चले उसने और उसके बाद फिर right turn कर गया पर 25 step वो चले तो बहुता है starting point से कितना दूर है starting point से कितना दूर है starting point से तो इस तरीक्ते से हमको निकालना पड़ेगा ये वला फिक है तो पहले चला कौन से step वो long step चला यानि कि अगर हम इसके multiply करते है साथ साथ multiply करते जाए यह हो गया 3,000, यह हो गया 3,000 और यह हो गया 1,000, ठीक है, तो 3,000 तो यह चला, फिर 3,000 यह चला, और फिर 1,000 यह चला, तो यह चीज अपने को निकालने की कि तनी हो गई है, ठीक है, यह चीज निकालने है, तो यह चीज निकालने है, तो एक चीज बताईए, यह कितनी है, यह भी तीन हजार है, और यह भी तीन हजार है, तो यह कितनी होगी, चार हजार, और यह कितनी होगी, तीन हजार, यह तीन हजार है, यह तीन हजार, तो यह हैपोटिनिस कितना आएगा, पांच हजार आएगा, तो पांच हजार है, तो पांच हजार है, तो इसके और इस तो यहां बनेगा, तो North East में है वो, और Move 10 मिटर फोरवाड चला गया, और उसके बाद उसने Left Run किया, ठीक है, तो इसका Left Run, इसका Left तो बनेगा इधर, तो इस 7.5 चला गया, ठीक है, तो 7.5 चला गया, तो अब यह कौन सी Direction में है, पहले इधर गया, और यहां से Left इधर हो गया, ठीक है, तो स्टार्टिंग से कौन सी Direction में है, स्टार्टिंग से, तो स्टार्टिंग में, तो यह कौन सी Direction में है, North West, ठीक है, North West है, लेकिन कम चला है, ठीक है तो पहले दस थब साड़े साथ चला देखिए तो ये मिलेगा अपने को नोर्थ में मिलेगा अपने को ठीक है क्योंकि ये तो दस है ये साड़े साथ है अपना ठीक है ना तो यहां पे मिलेगा ये थोड़ा कम चला ना ये तो नोर्थ में मिलेगा अपना उसके बाद question number 10 है रहीम faces towards north, रहीम जो है वो क्या करता है, north face करता है, रहीम face towards north, रहीम जो है north की side है वो, उसका जो face है वो north की side है, ठीक है, turning right, right turn किया और 25 मेटर चलाओ, उसके बाद उसने left turn किया, और कितना चला वो 30, उसके बाद फिर यहाँ पर जाने के बाद उसने right turn किया और फिर कितना चला वो 25, उसके बाद उसने दुबारत से फिर right लिया, right लिया और फिर कितना चला वो 55, पर फाइनली ही टरन टू राइट उसके बाद फिर उसने राइट लिया और फिर कितना चला वो चालिस तो कहता हूँ स्टार्टिंग से कौन से पॉइंट में था अब यह तो 25 है 15 है यहां पर होगा तो स्टार्टिंग से कौन से डिरेक्शन में है तो यह हो गया आपका साउथ इस्ट साउथ इस्ट डिरेक्शन में हो तो डिय अंसर आगया बस तो next sitting arrangement भी क्या बोलता है five girls है G, H, I, J, K are facing south तो इस side face है उनका पांच है इस side face है उनका H जो है G और K के बीच में है ठीक है जो G और K के बीच में कोन है H I immediate right to K K के right में है ठीक है तो ये K है और face उनका इस side है ठीक है तो K के right में है ठीक है and J जो है वो उसके left में है तो ठीक है तो ये G हो गया ये H हो गया, ये K हो गया ये I हो गया और K के G, यहाँ पे J है और यहां क्या है आई यह जे है तो इनमें से कौन सा ट्रू है जे थर्ड लेफ्ट टू के जो जे है वो थर्ड लेफ्ट में है यह ठीक है जी सेकिंड लेफ्ट ओफ आई G is the second to the left of I I K second ना वो तो H है H is right of K ना वो तो left में है H is the left of G यह तो right में है तो यह answer आगया जो J है वो थर्ड है के left में वर्स्ट, second, third यह answer आगया उसके बाद question बowan है एट फ्रेंड है, और सिर्कल फेसिंग दा सेंटर, तो एट फ्रेंड है और सर्कल के अंदर वो बैठे है, एक, दो, ठीक है, तीम, चार, पांथ, छे, साथ, आठ, ठीक है, यह बैठे है, जे is sitting between O and L, O और L, मान लोग कहीं पर भी O है, और L है, इनके बीच में क्या है, जे, P is third to left of J, third to left, तो यह तो right है, third to left, मतलब 1, 2, 3, यहाँ पर कोन है, P, उसके बाद second and second to the right of I, इसके second right में, second to the right of, right उपर बनेगा, यहाँ पर, K is sitting between I और O, I और O के बीच में कौन बठा है, K is sitting I और O, I इधर है, O इधर है, K बीच में कैसे आएगा, तो इसने बोला है, J is sitting between O and P, P is third left of J, J के third left में, J के third left में, अच्छा, third left तो इधर आएगा ना, third left तो इधर आएगा P, ठीक है, P तो इधर आगया, तो इसको यहाँ से हटाते गवर P को, और, second to the right of I, I के right में है, I के second to the right of I, I के second right में है, I के second right में है, हाँ जी, I के second right में है, और के जो है, I, और O के बीच में है, के जो है, I और O के बीच में है, second to the right of I, I के second right में, यहाँ पे हो गया, I और O के बीच में कौन है, यह तो नहीं बना वही, J and I am sitting not opposite each other, एक दुसरे के opposite नहीं बैठेंगे, J और M, यहाँ पे गडबर कर रहे हैं भी, कुछ ना कुछ ही, दुबारा देखते हैं, eight friend है, center को face करते हैं, J is sitting, J is sitting between O and L, O, L के बीच में J आ गया, फिक है, J is sitting between O and, अच्छे, एक काम होगा, फिर क्योंकि K जो है, वो I और O के बीच में है, तो यह करना पड़ेगा, I, O, K तो इसके बीच में आएगाई, अच्छा, और जो J है, वो O, L के बीच में है, तो J इदर आएगा, O, L इदर आएगा, इनको तो fix कर लेते हैं पहले, उसके बाद देखेंगे, बाग की तो, ठीक है, तो इसको fix करते हैं एक बार, यह बनाया हमने circle, ठीक है, तो एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, और आठ, इनको बिठा यह एक बार, यह आई, यह K, यह O, यह J, और यह L, इनको fix कर दिया, अब बोलता है, यह और O, K, बीच में K हो गया, अब क्यते हैं, J और M, नोट सिर्टिंग अपोजिट अधर, J और M, अपोजिट निए बैठेंगे, मतलब जो M है, वो यहां नहीं बैठ सकता, J और M, M यहां नहीं बैठ सकता, इसके अपोजिट में, ठीक है, यहां नहीं बैठ सकता, अपोजिट में, ठीक है, M यहां नहीं बैठेगा, तो यहां और कोई बैठेगा, ठीक है, अच्छा, अब एक चीज़, और क्या बोलता था, यह बोलता था पी जो है जे के थर्ड लेफ्ट में है और सेकंड राइट ओफ आई यहाँ पर आजेगा यहाँ पर कौन आजेगा पी तो यहाँ पर आएगा एम क्योंकि एम इसके पोजिट में नहीं बैठेगा आप देखो क्यों बच्चा आई आगया जे आगया है k आगया l आगया m आगया n रहते है यहाँ पर आएगा ठीक है यह बना बस यह फिक्स होगे तो अब देखिए क्या बोलता है स्थाही इनमें से क्या पताना है not correct K sitting third right to L L के third right में है K L के third right में हाँ ठीक है ये तो I is sitting between K and N K और N के बीच में I है ये भी सही है L और I are sitting opposite each other L और I L और I opposite में है हाँ जी M is sitting N और L M जो है N और L के बीच में नहीं ये गलत है ठीक है तो D answer आ गया जो की गलत है मतलब कि अपना answer आ गया न ये note correct तो D is not correct उसके बाद देखे question number 13 read the following information carefully और ये बताने कि 6 person है और two married couple है ऐसा question तो book के अंदर भी है मेरे को जितना धिहान आ रहा है और G is grand mother A mother of A and mother of C तो जो G है अपनी G जो है वो तो grand mother है और mother है किसकी C की C की तो mother है A की grand mother है C की mother है इस तरिक के से होगे E जो है वो C की wife है E जो है C की wife है यानि कि ये wife है ये husband है यहाँ पर हम cross लगा जेते हैं And mother of K जो E है वो K की क्या है Mother E जो है K की mother है K is grand mother of Grand daughter of I तो आई जो है इसकी क्या होगी Grand daughter है आई की ठीक है तो E related to A E related to A तो E की क्या होगी मंदर होई अंसर आगे है बस दो married couple होई गए एक ये वाला हो गया और ये एक ये वाला हो गया ठीक है उसके बाद देखते हैं Question No.14 Pointing towards a person A man said to woman Pointing towards a person A man said to woman A man कहता है Woman को His mother is only daughter of your father एक man कहता है क्या कहता है ये man हो गया Man said to woman एक woman को कहता है Pointing towards a person एक person को Point करके कहता है कि His mother उसकी mother मान लोग कोई बंदा है उसकी mother only daughter of your father How is the woman related to that person अच्छा Pointing towards a person A man said to woman Woman को कहता है कि His mother तो His mother कि उसकी mother मतलब कि इसकी mother only daughter है इसकी जो mother है only daughter है उसके father की तो woman उसकी क्या लगी Mother लगी Only daughter of your father हाँ ठीक है तो तो उसके only daughter है उसके father की only daughter है तो इसकी क्या लगी मतलब लगी हो गया बस Question number 15 है We can produce John as the son of the only brother of his father wife How we can relate to John We can produce John as the son of only brother of his father wife ये father, ये wife ये father, ये wife John as the son of the only brother His father होगे इसके इसके विक्की इंट्रोड्यूस विक्की इंट्रोड्यूस करता है ये विक्की विक्की इंट्रोड्यूस करता है किसी को की विक्की इंट्रोड्यूस करता है John as the son of only brother वाइफ के, यह वाइफ है, इसके only brother के son है, तो कजन होगे यह तो आपस में, ठीक है, तो 60 question कहता है, एक can set to a lady, lady को कहता है, your mother husband sister is my aunt, how related to lady, lady को कहता है, एक यह lady होगी, इसकी mother, इसकी mother, के husband, की sister, इसकी aunt है, एक can set a lady, lady को कहता है, यह lady होगी, इसकी mother, के husband, की sister, उसकी aunt है, man related to, man to brother ही होगी है, इसका, हाँ बस होगी है, 17 है, यह कहता है, sign said, pointing out a lady, एक lady को point करके, कहता है, she is the daughter of the woman, who is the mother of husband of my mother, कहता है, यह mother, mother के husband, husband of my mother, के husband, who is the mother, इसकी mother, she is the daughter of the woman, इसकी daughter, मदलब इसकी तो बुआ होगी, ठीक है, तो लेड़ी साहिल की कहा लगी, तो बुआ को क्या बोलता है, आंट बोलेंगे, होगी हैं सर, next 18, 18 में क्या बोलता है, की pointing to a lady, that woman is my nephew, material, grandmother, maternal होगा है, हापे, material क्या होगेगा, maternal पिलेगा, how is the woman related to a sister who has no sister, he said, the woman, कोई woman है, is my nephew, is my nephew, is my nephew, maternal, grand mother, होगी, मतलब इसके फादर होगे, यह होगी, my nephew है, nephew कैसे है, maternal grandmother, how is the woman related to a sister, who has no sister, क्या बोलता है भई, woman is nephew, जो यह woman है, यह nephew है, मतलब इसके कोई, जैसे की भाई, या किसी की लड़की है, है, how is that woman, जो woman है, related to a sister, a कहता है, कि वो nephew है, a sister, a की sister, जो woman है, वो इसकी क्या लगी, a की sister की, who has no sister, जिसके कोई sister, नहीं है, है, nephew, maternal, यहाँ पर mistake है, कुछ, is my nephew's, grand mother, अच्छा, nephew की grand mother है, वो, मतलब nephew की maternal, paternal, maternal मतलब, नानी है, उसकी nephew की, ठीक है, तो इसकी nephew होगी, और इसकी क्या होगी, नानी, ठीक है, और, तो यह इसकी क्या लगे, तो सनीनलों लगे, मेरे साब से तो यह सनीनलों आना चाहिए, अन्सरी, ठीक है, थोड़ा सा देख ले ने इसको, question number 19 है, some car are towns, some town are flowers, are plant are flowers, देखो, इसको देखो, some cars are towns, some car are towns, some towns are flowers, तो यह तो कार है, यह टाउन है, और जो, some town are flowers, अब फ्लावर्स यहाँ पे भी हो सकते हैं, और, फ्लावर्स जो है, वो यहाँ पे भी हो सकते हैं, यह कार, यह टाउन, और यह फ्लावर्स, और प्लावर्स, सभी के सभी प्लावर्स है, वो फ्लावर्स है, तो प्लावर्स कहाँ भी हो सकते हैं, प्लाउन इधर भी हो सकते हैं, प्लाउन इधर भी हो सकते हैं, प्लाउन इधर भी, प्लाउन इधर भी, है क्योंकि इस case में तो हो रहा है यहां पर प्लांट कार आ रहे हैं इस case में नहीं हो रहा तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता तो कोई fix यहां पर हमारा नहीं है संकार और फ्लावर्स संकार और फ्लावर्स है भी और नहीं भी तो ये भी हमारा फिक्स नहीं है तो क्या अंसर आजेगा नाइदर और नो आजेगा इसका तो next है question, question number 20 कहता है all hurts are flats तो ये देखेंगे question, last question 20 number ये हमारा reasoning का all hurts are flowers ठीक ये हो गया no flat is a building तो building यहाँ पे होगी all building are cottage तो cottage यहाँ पे हो गया ठीक, तो अभी क्या हो सकता है दिखिए all hurts are flats ये hurts और ये flats no flat is a building कोई भी flat जो है वो building नहीं है building यहाँ पे आगी और all building are cottage ये cottage हो गया ठीक है ना all building are cottage no hurt is cottage no hurt is cottage इसका तो कोई लेना देना है यह नहीं cottage का some building are hurts some building are hurts ये भी लेना देना नहीं है तो दोनों गल्त है ये भी अपका के अंसर आज़ेगा डियाना डियाना चाहिए है ठीक है some building are hurts ये तो गल्त है no hurt is cottage ये ठीक है तो ये आएगा only one follows only one follows आएगा ठीक है first वाला तो खीक है no hurts cottage सही कहा रहा है और दूसरे वाला गल्त है some building are hurts some building are hurts ठीक है तो ये गल्त कहा रहा है मतलब ठीक है ना हाग जी तो ये question number 20 हो गया इसके बाद हम देखते है स्ट्रेटिक्स के question देख लेते हैं बसे फड़ा फट तो बस देखेएगा question क्याता sweetness है वो क्या एक attribute है ठीक है ये क्या ये attribute है ठीक है उसके बाद कहता है कि फाइव ओडिटर है फरम के अंदर रिपोर्ट करते हैं रिंकम और एवेरेज और उप्टेड जो 67 है ये क्या डिस्क्रिप्टिव डाटा है ठीक है तो बाक्य तो theoretical question है देखों डिटेल में भी नहीं है नोन डिटेल भी ठीक हो फोड़ा थोड़ा ठीक हो जाला था तो बस तो धान देने वाली बाती वेंडाटा टार्सिफार्ट एक्टो इंटबेला के टिगई तो वन कैते गरी में होगन था शीम्पल 1 के थेग्री में क्यों शीन आणा चीशा सिम्पल च्लसिफिकेशन के अंदर अना ची सब् तो नम्बर जो है मीडियम। गुभी रहे निवीच ओफ़ फ्लोविंग रीपरजेंट तो किसको रीपरजेंट कर दाएं गुद्ब्भर आप टाइम्स नम्बर आप टाइम। हैड प्रिस्पेटिवली विच वन आफ दी फ्लोविंग। तो इसका क्या आना चाहे है भी ये आना चाहे है इसका दो फिर नंबर अव टाइम्स ये भी आना चाहे है quantity हो जाएग स्के लिट पर तो इसके बाद है किरिकेटर रंड स्कोर फ्लाज्ट टेंड टेस्ट मैच इडिलेबल 10 टेस्ट मैच है और statics cannot यूजट किसके लिए यूज़ निकर सकता सबसे कम स्कॉर वो पता चल जाएगा कौन सा कम स्कॉर है सब से ठीक है यह हो सकता है largest score पता चल जाएगा median पता चल जाएगा best score नहीं पता चलेगा best कुन सा है ठीक है हो गया अज़े है तो हर्मोनिक मीन का क्या form में होता है हर्मोनिक मीन का होता है n upon में summation 1 by x individual के लिए लेकिन कौन सी series है discrete series हो जाएगी तो डिस्क्रिट में क्या होता है n1 plus n2 plus n3 और निच्चे क्या हो जाएगा n1 plus x1 n2 divided by x2 और n3 divided by x3 यह चलता जाएगा तो सबसे पहरे तो उपर वेटेज जो है number क्या हो गया summation n हो गया एक दो तीन चार पांच चल रहा है यह तो अबन अपोन x1 तो 1 फॉन मंए x1 तो 1 फॉन मी 1 का स्केर है वन नपन में 1 का स्केर 2 फॉन में 2 का स्केर आ ठीक तो थरीक यह aos एसे चल रहा है erd Henri State तो एपन में n का स्केर clear तो कट रूता जाएगा ये किक तो तो लो पर तो क्या हो गया summation N और निचे हो गया 1, 1 by 2, 1 by 3 इस तरीक क्य से हो गया तो इस तरीक क्यआ यह आपका हो गया मतलब 1 1 by 2 1 by 3, 1 by 4 तो यह हो गया आपका N तक, तो यह भी आपकी क्या बन गई HP HP बन गई है तो ठीक है, तो HP बनगी, तो इसको किस तरीक के से करेंगे, और उपर तो क्या आगया आपका, उपर आगया, NN प्लस 1 बाए 2, यह तो नंबर आगे, वेटेज इतना है, वेटेज 4 नंबर, अच्छा वेटेज यह दे रखा है, गलत लिख लिए अभी हमने, तो दुबारा देखि को, मतलब नंबर दे रखेंगे, तो बस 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 होई गया, वस यह तो, तो नंबर दे रखा है, हमको, नंबर दे रखा है, 1 का स्केर, 2 का स्केर, 3 का स्केर, यह चलेगा, N का स्केर, और नीचे N, बटे में नंबर, तो 1 का स्केर बटे 1, 2 का स्केर डिवेड़ बैट 2, 3 का स् चलेगा, n का square बटे में, n, उपड़ तो हो गया, n, n एन प्लस वन, 2n प्लस वन, बाई में 6, तो, divided by हो जाएगा, समेशन, n तो, समेशन, n हो जाएगा, n, n प्लस वन, बाई में 2, तो, ये कट हो गया, ये कट हो गया, ये थरी, तो, n प्लस वन, बाई 2 तो कितना आ जाएगा 12 तो 12 अंसर आ गया आपका उसके बाद है 10 फिफ्टित परसेंटाइल क्या होता है मिडियन होता है यह तो उसके बाद क्याता है हर्मोनिक मीन बताना है हर्मोनिक मीन का फॉर्मला एबी का दिर्ख है सिड़्ी का दिर्ख है और सब का बताने है तो फॉर्मला क्या होता है टू ए बी और अपोन में ए प्लस में बी तो या गया दो बटे पंदरा और या गया तो नहीं होगा उसके बाद नेगटिव ठीक है और पोजटिव नेगटिव और पॉजटिव के अंदर क्या होता है वो बताने हैं तो इसके अंदर तो नेगटिव जो होता है आपका नेगटिव के अंदर आपका होता है कि मीन जो है वो आपका लेस देन होता है मिडियन से और लेस देन होता है मोड से तो यही है इस के अंदर तो नेगटिव आ जाएगा ठीक है तो नेगटिव आ जाएगा तो पोजटीव के अदर क्या होता है अर्फेनर पोजटीव है तो मेन ग्रेटर देन होता है मेडियश चुछ से ऑ ए चाइज ओफ न्यू मेंबर दो साल पहले जो फोर पर्सन की आवरेज अवो कितनी थी फोर्टीन थी दो साल पहले थी तो अब कितना हो गया 14 मल्टीप्लाइ 4 ठीक है तो यह तो पहले थी कितना हो गया 56 तो आज के टाइम कितनी हो जाएगा 634, तो एकट निया member, oh red होगया, ठीक है, मौली जे, x add हो गया, तो बंदे कितनी होगे, 5, और अभी average कितनी होगी, 17, तो 64 plus x ब्रावर 85 तो X कितना आगया 21 तो नए की एज कितनी है उसकी 21 है तो कैसे किया इसको तो पहले 14 थी 4 लोगों की 56 होगी और 2 साल के अंदर सबके 2-2 इंक्रीज होगी 8 बड़ी 64 होगी तो नए बंद आ गया X और बंदे कितनी होगे 5 और एज कितनी है 17 तो इसको 16 कर लिए X की व 14 कोशन है तो कम्यूटिय फ्रिक्वेंसी कितने टाइक क्योंते है दो एक लेस्ट दैन और एक और मोर दें ओपन अन्रीड के लिए उसके बाद निकालते है तो स्पीड के लिए क्या यूज करते हैं हार्मोनिक मीन ठीक है बस यह अंसर आ गया यह बताना था कि कौन सा में य यूज होता है उसके बाद अब यूज्ड वन वान टू विजू एक्सराइज कौन सा माना जाता है अप्सलूट डैशन के करने के लिए बैस्ट कोन सा माना जाता है कि एक निचर क्रोलेशन ब्ताता娘 होथे सब्सक्राइब पूल्किया वोशन है एस्पीक है भी श्पीक है टुत के बारे में बोल रहा है और बोलता है कि सेम इंशनेर्ट सेम इस्टेर्ट मतलब या तो दोनों तूस रूफ हो या दोनों फोल्स हो तो दोनों टूफ के कितने चांस हो गए के 71 by 100 और 40 by 100 और दोनों फोल्स के 29 by 100 और 60 by 100 दोनों फोल्स के यह होगे तो अगर इसको मल्टिप्लाई किया उपर यह होगे अठाई सो चालिस और यह होगे जीरो नोची का चोवन ठीक है और पाज और यह 17 बटे में 100 यह 10,000 तो यह कितना होगे आपका तुम से तुम गया आया इस अधर अच्छा अधर इन अरेस्टिंग सेम इंसिडेंट इच अधर अच्छा ओंट्रेडिक्ट पता ने कॉंट्रेडिक्ट यह तो सेम लाइक होगा ना क्याता एक दूसरे से कॉंट्राडिक्ट हो तो कॉंट्राडिक्ट मतलब एक ट्र्यू दूसरा फोल्स और एक फोल्स तो दूसरा ट्र्यू तो सेवन्टीवन और यह वाला ट्वंटी नाइन बाइ हंडड और फोल्टी बाइ हंडड अगे तो आगया ब्याली सो साथ और यह आगया अठावन ग्यारा सो ग्यारह सो 60 हागे क्या हम् 1150 ते मिल दस हजार तो अभी भी अंसर नहीं आए तो तो योगे 4 दुनिया आठ 36 ग्यारह सो 6 तो 1150 920 कुछ हाए Angel तो अंसर तो अभी भी भी नहीं आ रहा है Likely to contradict each other एक दूसरे से contradict होंगे, मतलब कि ये truth हो गया, तो ये false हो गया, और ये false हो गया, तो ये truth हो गया, इसके multiply करेंगे, तो ये 0.54 कुछ अंसर आ रहे है, तो 0.54 something कुछ अंसर आना चाहिए, आप गई, तो ठीक है, question में कहीं आ कहीं मिश्टेक होई है, फिर तो ये, उसके बाद ब basket contain 15 apples, 20 mangoes, 10 bananas, इफे fruit is selected in random, वे बास्केट, एपल select नहीं होना चाहिए, एपल जो है, उसके नहीं होना चाहिए, और एक fruit select करना है, ठीक है, तो एपल जो है, उस select नहीं होना चाहिए, तो कितने में से लेने है, 35 में से, वो टोटल कितने है, टोटल कितने आपके, 50, not selecting and apple, ए एपल के select नहीं होने की probability बताओ, तो एपल के select होने की probability कितनी है, अंदरा बटे 50 है, select नहीं होने की, तो 0.7 आना चाहिए, नोट select होने की तो, ठीक है, भी एपल select नहीं होगा है, तो mango select होंगे, या बनाना select होएंगे, तो 35 divided by क्या हो गया, 50.7 अंसर आएगा, यहां पर 0.7 भी लेगा साथ, ठीक है, थोड़ी से mistake जरू है, इसके अंदर, अंबेक कोई स्टोस्ट वाइस, obtaining at least 12, दो बार उच्छाला है, और कम से कम एक टेल की बताओ probability, तो एट, वन टेल की probability कम से कम एक हो सकता है, दो हो सकता है, अच्छा, दो बार उच्छाला है, तो 3 by 4 आजेगी ये 0.75 answer आगे है, वेन फेर इस रोल्ड दी प्रोबिल्टी गेटिंगे अ नमबर उन थर्ड डाई ग्रेटर देन, डाई ग्रेटर देन सम उफ नमबर अपीर आपीर अंद फर्स तो डाई, क्या बोलता है, कि फेर डाई रोल करिया है, थ्री फेर डाई, थ्री फेर डाई, पहली दो डाईस के सम, पहली दो डाईस के सम, तो पहली दो डाईस का जो सम है, तो थर्ड का जो है, वो ग्रेटर होना चाहिए, वट इस अ प्रोबिल्टी व गेटिंगे नमबर उन थर्ड डाई, ग्रेटर देन, ग्रेटर देन, ग्रेटर देन, ग्रेटर देन, ग्रेटर पहले दो डाइस का सम और उससे कम होना चाहिए तो माली जिए उससे कम होना चाहिए थाड़ वाली से तो सम की कितने कैसे बने माल लिजिए तो कैसे करेंगे भई जो थाड़ डाइस पे जो डाइस है वो उनके सम से जैदा होनी चाहिए तो सम हो सकता है माल लो एक तो हो नहीं सकता सम कितना बनेगा दोनों डाइस का दो बनेगा तो उस पे क्या सकता है तीन, चार, पांच, छे नमबर आ सकता है सम कितना बनेगा तीन, उस पे नमबर आ सकता है चार, पांच, शे सम कितना बनेगा चार, उस पे नमबर आ सकता है पांच, सम कितना बनेगा पांच, उस पे सम कितना आ सकता है छे अब दो सम कैसे बनेगा एक एक तो एक केस बना और ये चार नमबर आ सकते है तो चार यहाँ पर कितने केस बनेंगे इसके दो तो दो मुल्टिप्लाई तीन कितना हो गया छे यहाँ पर कितने नमबर बनेंगे इसके तीन मुल्टिप्लाई दो कितना हो गया छे यहाँ पर कित चार तो छे और छे बारा और रट बीस बटे दो सो लाना चाहिए या तो इस कोशन के हिसाप से तो वाट इस अ प्रोबिल्टी ओव गेटिंगे नंबर उन थर्ड डाई तो इसमें तो यहीं बनेगा कि जो सम है वो तो या तो एक एक आ सकता है दोनों में दो आ सकता है तो इसमें नंबर आ सकते है तीन चार पांच छे अगर सम आए तीन शमें कि फिर कितना बनना चाहिए चार पांच छे कि कैस और बात करें न तो सम की केश्टू कितने बनेंगे फिर आपके तो ऐसे ही बनेंगे हैं ठीक है यह अन्सराना चीफ फिर तो ठीक है कुछ होग कुछ रहा कोशिन के अंदर उसके बाद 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 टू फिर डाइसा रोल्ड वर प्रोवल्टी ओ गैटिंग साम आउटकम फ्रॉम दिडाइस मुल्टीपल ओ थ्री टू डो इस डाइस है और फरी के मल्टीपल तो 3 का मल्टीपल क्या वेगा 3 6 12 9 इनका सम बताना है इतने कैस बनेंगे तो 3 के कितने मेंगे 2 6 के बनेंगे 5 इसके 1 और 9 के कितने बनेंगे 4 तो 549-211 और 12 बटे 36 तो यह भी अंसर आगया आपका नेश्ट एफ यह चेंज परामेटर को चेंज कर दें तो सेब जो रहेगी तो सेब जो सेम रहते हैं वो नॉर्मल की रहते हैं क्यों बैल आइकन होता है सेब हमेशा जो है वो सेम रहेगी यूनि परामेटरी कि उसके अंदर क्या बताना है मीन बताना है तो इसका फ्रमुला क्या होता है इसका फ्रमूला होता है एक की माइनस म की पावर आपर दे रखाय कितना 7, divide by 7 का factorial और 8 multiply e की minus m, m की power r, r कितना दे रखाय 9 और divide by 9 का factorial, तो ये तो cut हो गया, ठीक है, और ये 7 दे रखाय, 9 दे रखाय, तो यहां से power कितना बचिया, m2 बचिया, तो इसको क्या लिए सकते है, इसको लिए सकते है, 9, 8 और 7 का factorial, ये cut हो गया, 8, 8, cut हो ग कितना आ गया, 3, तो मीन आपका 3 answer आ गया, ठीक है, तो बेसिक से सोल करना था, बस इसको थोड़ा सा, quarterly division पुछा है, तो quarterly division क्या होता है, quarterly division होता है, अपका 0.6745 multiply standard division, तो इसको 4 से multiply करेंगे, तो आपका ये near about 2.70 जो है, ये answer आ जाएगे, ये गया, अभी बोलते हैं कि अगर one half से less than है, probability of success, तो मूव टू क्या होएगा, आपको यह देखना पड़ेगा वोजन डिस्ट्रिबूशन है इसके अंदर वन ओव दी फ्लोविंग कौन सा है इसके अंदर नुम्बर ऑफ डिफेक्ट पर मेटर लॉंग रोल कोटेट पूल इन सीट नुम्बर ऑफ डेज तो गेट कम्प्लेट करू यह अंसरा आ जाएगा तो अडेंटिफाइटर्माइड नुमेरिकल वैलू नहीं बताता उसके बाद थर्टीटू नंबर पोशन है ऐसा कोर्रलेशन बताओ जो यह वाला हो यह कौन सा कोर्लेशन होता है जिसके अंदर आपका कोई भी कोर्लेशन नहीं हो मतलब कि नो कैजवल रिलेसंटीप हो फि को वेरिंस क्या हो सकता है positive negative कुछ भी हो सकता है positive negative और 0 भी हो सकता है आपका ठीक है तो डी अंसर आएगा आपका यह इस फॉर कॉश्चन है यह पोलता है worksheet calculation of rank correlation तो different of rank there का sum of security is the correlation बताना है तो इसका क्या formula होता है तो इसका formula होता है correlation तो इसके बाद formula होता है one minus summation six summation d square बटे में n और n square minus one यह होता न formula साथ रूट का तो coefficient of rank correlation दे रखा है one by three बस यह put करना ही आपका 80 दे रखा है तो उसके बाद solve कर लेंगे n की value निकाल लेंगे कहां से कितनी answer आती है बस आपका ठीक है तो बस अब इसको solve करना है solve कर के आपका answer आजाएगा ठीक है formula देख लेना क्या था इसका तो इससे solve करके आपका answer ये आजाएगा dus index number एक्सप्रेस करता है किसके अंदर index number एक्सप्रेस करता है percentage मेँ percentage में करता ऩाई कीसर जो है फिशर को जो इंटेटनउंट मेरे डिज नॉट साइडशाय इस अपाका सेटिस्वाई नहीं करता तो फिशर जो आपका सेटिस्वाई नहीं करता तो लमें मुटिप्लाई पास से और यह तो यह 109 का स्केर यह हो गया L और P, तो L दे रहा है 110 और यह P हो गया, और 109 का स्केर कितना हो गया, एक, ठीक है यह देख लो कितना हो गया, इसका स्केर कर लो, 109 का स्केर, तो 100, 81 और 1800, यह 10,000, तो 11,800, something कुछ हो गया, तो 110 पे कट गया, तो 108 हंसर आजेगा, 108 हंसर आएगा, पूरा-पूरा बिल्कुल आपका, उसके बाद है, टाइम स्रीज के कोशिन है, theoretical कोशिन है, decomposition किसके लिए होता है, decomposition होता है, आपका, किसके लिए, ट्रेंडिंग के लिए होता है, ठीक है, theoretical कोशिन है, इन्दा time series, seasonal variance कितने period के अंदर आता है, one year के अंदर आ जाता है, seasonal variance, ठीक, एक साल के अंदर season आ जाते हैं सारे, और last है, एक पोल्टेड time series through a periodical variance such that the recurrence period more than one year hence the time series, तो time series एक जो variance है, वो कौन सा वे वे इन्दा आया, यह रेकरिंग प्रेड, एक सैंक्यल प्रेड हो गए, ठीक है, तो सैंक्यल प्रेड के अंदर यह आपका आ गया, तो यह हमने सारे के सारे question कर लिए, आपको hint दे दिया, तो जित इतने marks जो है, exam के अंदर आये, यह थोड़ी सी calculation मैंने solve नहीं किया है, यह थोड़ी साप खुद solve करके देख सकते हो, क्योंकि है आपके मैं कैसे solve कर रहा हूं, calculator पर वो मैं नहीं बता सकता कि वो मैंने formula तो बता दिया है, ठीक है, तो thank you students